Hello everyone, welcome to my channel ComScholar. This is the continuation video lecture on capital budgeting estimation. Last जो प्रीवियस टू लेक्चर्स थे उसमें हमने जो है फर्स्ट एट क्वेश्चन हमने कर लिए थे। हमने देखा कि बेसिक क्या होता है कैपिटल बजटिंग का, फिर उसको हमने जो है कैलकुलेशन कैसे करना होता है, यानी कि कैपिटल बजटिंग करने का मेन मोटिव क्या होता है एंड उसको फिर उसको हम कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो देखिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन से। Kailash Giri Limited is trying to decide whether it should be replace a manually operated machine with a fully automatic version of the same machine. The existing machine purchased 10 years ago has a book value of rupees one lakh sixty thousand and the remaining life of six, uh, 10 years. देखिए जो पुरानी मशीन थी वो 10 साल पहले खरीदी थी और उसकी आज के टाइम में जो बुक वैल्यू वो कितनी है वन लाख सिक्सटी थाउजेंड। एंड उस मशीन की यानी कि जो पुरानी मशीन अभी भी है उसकी अभी भी जो लाइफ ईयर है वो कितनी है दस साल है। Salvage value was rupees fifty thousand. The machine has a recently begun causing problem with breakdown and is costing the company twenty four thousand per year in maintenance expenses. The company has offered rupees 1 lakh for the old machine and has a trade in on the on the automatic model which has a deliver price before allowances of rupees two lakh ten thousand. देखिए क्या लिखा हुआ है, वो बोल रहे हैं कि अब जो पुरानी मशीन है उसमें जो है कुछ ब्रेकडाउन जो इशू आ रहा है तो उस पर जो कंपनी को जो हर साल जो है चौबीस हज़ार रुपये हर साल जो है वो खर्चा करना पड़ रहा है मेंटेनेंस पे। तो कंपनी को एक ऑफर मिला है कि कंपनी ये मशीन जो है सेल कर सकती है एक लाख रुपए अगर वो दो लाख दस हज़ार की नई मशीन खरीदती है। यानी कि कहीं से ऑफर आया है कि हम जो है एक नई मशीन खरीद सकते हैं जिसकी वैल्यू दो लाख दस हज़ार की है एंड पुरानी मशीन को हम आज एक लाख रुपए में निकाल सकते हैं। और जो नई मशीन है उसकी भी एक्सपेक्टेड जो लाइफ है वो दस साल है और दस साल बाद इसकी जो साल्वेज वैल्यू होगी वो कितनी होगी पच्चीस हज़ार रुपये। The new machine will require installation costing rupees fifty thousand to the existing facilities, but it is estimated to have a cost saving in materials eighty five thousand per year. यानी कि जो नई मशीन है उस वो जो है कॉस्ट सेविंग करके दे रही है एट्टी फाइव थाउजेंड पर ईयर के हिसाब से। Maintenance cost are included in the purchase in the purchase contract and are borne by the machine manufacturer. Tax rate कितना पे कवर that is forty percent on both the level of income, चाहे कैपिटल गेन हो या लॉस हो, उस पर जो है टैक्स रेवेन्यू उस पर जो है टैक्स लगेगा फोर्टी परसेंट के हिसाब से। दोनों मशीन पे जो है जो एस एल एम के हिसाब से डेप्रिसिएशन जो है लग रहा है। अब हमें निकालना है find out the relevant cash flows.
तो देखिए अच्छा क्वेश्चन, इसको ध्यान से देखेंगे। देखिए हमें पहले तीन स्टेज में हमें जो कैपिटल बजटिंग कैश फ्लोज निकालना होता है। फर्स्ट स्टेज होता है आपका that is initial cash outflow, then subsequent cash inflow and then terminal cash inflow. तो पहले बात करते हैं हम इनिशियल कैश आउटफ्लो की, यानी कि स्टार्टिंग में हमारे जेब से कितना पैसा जाएगा। तो देखिए स्टार्टिंग में जो न, हम जो नई मशीन खरीदने जा रहे हैं उसकी वैल्यू कितनी है, दो लाख दस हज़ार की, और पुरानी मशीन कितने के लिए एक लाख की। तो पहले हम देखेंगे ओवरऑल जो नई मशीन खरीदते हैं उसकी कॉस्ट कितनी है, यानी उसकी कॉस्ट कितनी है दो लाख दस हज़ार प्लस जो इंस्टॉलेशन चार्जेस लगे दैट इज फिफ्टी थाउजेंड, वो भी ऐड करेंगे। सो दैट मीन्स जो कॉस्ट ऑफ द मशीन जाएगी, न्यू मशीन कितनी होगी, टू लाख सिक्सटी थाउजेंड। इसके बाद अब हम देखेंगे, देखिए और तो कोई पैसा अब जा नहीं रहा, लेकिन आ रहा है। कहाँ से आ रहा है? क्योंकि ट्रेड में अगर हम खरीदेंगे तो एक लाख की मशीन, जो पुरानी मशीन हमें वो भी निकालनी होगी, ठीक है, एक लाख की। और जो एक लाख की जो हमने मशीन जो स्क्रैप जो निकाल रहे हैं उसकी आज की बुक वैल्यू कितनी है, एक लाख साठ हज़ार की। देखिए बेच कितने बने, एक लाख पे, बुक वैल्यू कितनी है इसकी, एक लाख साठ हज़ार, यानी साठ हज़ार का क्या हो गया, कैपिटल लॉस। और कैपिटल लॉस कितना हो गया, सिक्सटी थाउजेंड का। और उस पर जो चालीस परसेंट टैक्स होगा वो कितना होगा, चौबीस हज़ार। तो वो देना नहीं है, उल्टा बच गया, तो वो टैक्स सेविंग हो गया, ठीक है। देखिए इसकी calculation, cost of the machine कितनी है, दो लाख दस हज़ार, इंस्टॉलेशन कॉस्ट कितनी है, पचास हज़ार, स्क्रैप ऑफ ओल्ड वैल्यू कितनी देखिए एक लाख, सेविंग कितनी होगी देखिए, कैपिटल लॉस कितना आ रहा है सिक्सटी थाउजेंड, और उस पर आपका टैक्स सेव कितना हो गया, that is twenty four thousand. That means overall आपका इनिशियल कैश आउटफ्लो कितना हो गया, one lakh thirty six thousand. Alright, now coming to the second part, that is subsequent cash inflow. कितना कितना हो रहा है देखिए। देखिए अब हमें देखना है, आपको पता होता है कि जब मैं प्रॉफिट निकालना होता है हमें क्या लेना, लेना होता है, incremental profit before depreciation and tax. Incremental means additional, यानी that means new minus old, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या देखिए, आपको यहाँ पर ना इनकम नहीं दी हुई है, प्रॉफिट कितना हो रहा है हमें वो नहीं दे रहा, हमें दिया हुआ है कि हमें जो है मशीन कितनी कॉस्ट सेविंग करके दे रही है। अगर आप क्वेश्चन की लैंग्वेज ध्यान से देखोगे तो देखो न्यू जो मशीन है वो एट्टी फाइव थाउजेंड की कॉस्ट सेव करके दे रही है, हमें प्रॉफिट नहीं बता रखा। तो हम क्या करें, हम इसी को प्रॉफिट कंसिडर करके लेके चलेंगे, ठीक है। तो एट्टी फाइव थाउजेंड तो न्यू मशीन करके दे रही है, बट जब आप पुराने मशीन को स्क्रैप करके निकाल दोगे तो पुराने मशीन में जो हमारा खर्चा हो रहा था चौबीस हज़ार का, वो भी तो हमारा बच गया हमारा, ठीक है। तो ओवरऑल कॉस्ट सेविंग कितनी रह गई, दैट इज कितनी होगी देखिए, eighty five thousand plus twenty four thousand, amount कितना आ गया आपका, वन लाख नाइन थाउजेंड।
राइट। अब बात करते हैं डेप्रिसिएशन की। डेप्रिसिएशन पे हमें क्या लेना होता है, इंक्रीमेंटल। डेप्रिसिएशन हमारा लग रहा है that is on S L M method. Depreciation देखिए न्यू मशीन पे देखिए कितना कितना है, टू लाख थाउजेंड की कॉस्ट है, फिफ्टी थाउजेंड की इंस्टॉलेशन है, पच्चीस हज़ार उसकी scrap value after ten years. S L M method हो गया तो डेप्रिसिएशन ऑन न्यू मशीन कितना हो गया, twenty three thousand five hundred. अब बात करते हैं डेप्रिसिएशन ऑन ओल्ड, एक लाख साठ हज़ार की मशीन उसकी बुक वैल्यू है, पचास हज़ार उसकी स्क्रैप वैल्यू है दस साल बाद की, तो ओवरऑल डेप्रिसिएशन कितना हो गया, ग्यारह हज़ार का। तो इंक्रीमेंटल क्या हो गया आपका, that is new minus old, new minus old, twenty three thousand five hundred less eleven thousand, so addition depreciation कितना हो गया, that is twelve thousand five hundred. तो आपके पास हा-, अब हाथ में क्या है, profit after depreciation and tax. अब गवर्नमेंट को टैक्स देना है एट द फोर्टी परसेंट, तो आपके पास प्रॉफिट आया फिफ्टी सेवन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का। अब डेप्रिसिएशन ऐड पे करेंगे तो profit before depreciation after, after tax कितना आ गया, seventy thousand four hundred, that's it. तो ये आपका क्या आ गया, profit after depreciation and tax. Now coming to terminal. देखिए टर्मिनल पे क्या लेना है आपको, जो एग्जिस्टिंग मशीन, जो पुरानी मशीन तो, तो बेची थी, उसका तो कोई काम ही खत्म हो गया, बट एट प्रेजेंट जो आपके हाथ में मशीन है कौन सी, न्यू वाली है, ठीक है, उसी को स्क्रैप वैल्यू भी तो थी। देखिए हमने स्क्रैप वैल्यू लिखी थी कितनी, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की, तो उसको बेचेंगे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की, ठीक है, दैट्स इट। सर इस पर डेप्रिसिएशन, सर इस पर, अ, कुछ capital gain capital loss, dear ये खुद बताओ, जो हमने जो पच्चीस आ रहे तो हमने यहाँ पर एडजस्ट कर लिया ना, और एस एल एम मेथड उसकी वैल्यू तो कुछ भी नहीं बची, तो इसलिए यहाँ पर ना तो कैपिटल गेन होगा ना ही लॉस होगा। ऑलराइट, चलिए, so this is the question number ten, sorry nine. Now moving to question number ten. Udaraj Limited purchased a special machine 1 year ago at a cost of rupees 25,000. At the time, the machine was estimated to have a useful life of 6 years and no salvage value. The annual cash operating cost is, is approximately 21,000. देखिए पुरानी मशीन जो है एक साल पहले खरीदी थी पच्चीस हज़ार की, और उसकी जो यूजफुल लाइफ थी वो कितनी थी, छः साल, और छः साल बाद उसकी स्क्रैप वैल्यू कितनी थी, नील। एनुअल जो ऑपरेटिंग कॉस्ट जो लग रहा है वो कितना लग रहा है, इक्कीस हज़ार का। आगे लिखा है a new machine has just come on the market which will do same job but with an annual cash operating cost if only 15,000. The new machine cost rupees 30,000 and has an estimated life of 5 years with zero salvage value. The old machine can be sold for rupees 10,000 to a scrap dealer. The straight line method depreciation is used and the company's income tax is 40%. Assuming cost of capital, ये अभी इग्नोर करना, ये एक्चुअली पार्ट जो है इस चैप्टर से रिलेटेड नहीं है, तो फॉर द टाइमिंग आप इसको इग्नोर कर रहा हूँ। You are required to compute the incremental cash flows after tax.
देखिए इजी है। इनिशियल कैश आउटफ्लो देखना है पहले आपको। Cost of the new machine कितना है? थर्टी थाउजेंड है। Scrap value of old machine ten thousand है। स्क्रैप वैल्यू कितनी है? टेन थाउजेंड है, बट बुक वैल्यू कितनी है? Twenty thousand eight thirty three. Sir ये आपने कैसे निकाला? देखिए ये टाइमलाइन देखिए, मशीन जो है एक साल पहले खरीदी गई थी, वो कि उसकी, उसकी वैल्यू कितनी थी? पच्चीस हज़ार। छः साल बाद उसकी वैल्यू नील थी और S L M method use हो रहा है। तो अगर आप twenty five thousand divide by six करोगे तो इसकी जो वैल्यू यानी कि डेप्रिसिएशन जो लग रहा है हर साल वो कितना लग रहा है? That is four thousand one hundred and sixty seven. ये हर साल का डेप्रिसिएशन है। बट हम आज की बात कर रहे हैं, इस पॉइंट पे आज की बात कर रहे हैं, यानी कि एक साल बाद इसकी बुक वैल्यू कितनी होगी? सो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से, से ये डेप्रिसिएशन वैल्यू एक साल की माइनस कर दो। सो एट प्रेजेंट उसकी वैल्यू कितनी रहेगी? Twenty thousand eight thirty three ये बुक वैल्यू होगी। और बेचा कितने में? दस हज़ार पे, यानी कि कैपिटल लॉस जो हो गया कितना हो गया? Ten thousand eight hundred and thirty three. अब उस पर क्या होगा? लॉस होगा तो टैक्स सेव हो गया, तो वो हमने यहाँ पर लिख दिया फोर्टी परसेंट के हिसाब से। सो ओवरऑल कैश आउटफ्लो कितना होगा? Fifteen thousand six hundred and sixty seven. चलिए now coming to second part that is called subsequent cash inflow. Again यहाँ पर हम क्या लेंगे? इंक्रीमेंटल। देखिए आपको ध्यान से देखिए क्वेश्चन का अगर लैंग्वेज देखोगे, देखिए पहले जो पुराने मशीन थी उस पर जो कॉस्ट कितना खर्चा हो रहा था इक्कीस हज़ार का, और अब जो खर्चा हो रहा है वो कितना आ रहा है सिर्फ पंद्रह हज़ार, तो बच कितना गया हमारा छः हज़ार का। हमें प्रॉफिट दिए नहीं, हमें कॉस्ट के बेस पर निकालेंगे, तो profit before depreciation and tax कितना हो गया सिक्स थाउजेंड। डेप्रिसिएशन दोनों पे जो आपका एस एल एम मेथड है, ओल्ड पे इतना है, न्यू पे इतना है, तो एडिशनल डेप्रिसिएशन कितना हो गया one thousand eight hundred and thirty three, वो हमने यहाँ लिख दिया। बस profit after depreciation before tax कितना हो गया, आफ्टर टैक्स अमाउंट ये हो गया, डेप्रिसिएशन एड बैक करके आपका profit before depreciation after tax कितना हो गया four thousand three hundred and thirty three. Terminal कुछ बचेगा नहीं सर, क्यों? दो, दोनों मशीन के स्क्रैप वैल्यू कितने नील थी, तो बचा ही नहीं, कुछ आया ही नहीं, वर्किंग कैपिटल था ही नहीं, तो टर्मिनल कैश इनफ्लो कुछ है ही नहीं। ऑलराइट, चलिए now moving to the last question, that is question number eleven. Tirupati Limited is considering installing a machine costing rupees 5 lakh with an additional investment of rupees one lakh fifty thousand for its installation. The salvage value at the end of the 5 year is estimated at two lakh fifty thousand. The machine is estimated to generate sales revenue of rupees twenty lakh in the first year and sales are expected to grow at 5% per annum.
for the remaining life of the machine. देखिए अच्छा क्वेश्चन ध्यान से देखना इसको। देखिए तिरुपति जो है जो लिमिटेड कंपनी है, वो एक नई मशीन खरीदने के जो है उसको कंसिडर करना चाह रही है, जिसकी जो कॉस्ट है वो कितनी है मार्केट में पाँच लाख रुपए की। और एडिशन जो कॉस्ट बियर करनी पड़ रही है कंपनी को इंस्टॉलेशन कितने की? डेढ़ लाख की। कम उस मशीन की जो लाइफ ईयर कितनी है पाँच साल बाद, और पाँच साल बाद उसकी, उसकी जो है सैलरी जो कितनी है that is two lakh fifty thousand. Machine जो है एडिशनल जो सॉरी मशीन जो है सेल्स रेवेन्यू जो जनरेट कर रही है हर साल वो कितना है that is twenty lakh sorry twenty lakh in the first year, twenty lakh in the first year and then sales are expected to grow five percent per annum for the remaining life of the machine. देखिए लैंग्वेज को ध्यान से पढ़ना। देखिए पहले साल तो मशीन जो है मशीन जो है बीस लाख का सेल्स रेवेन्यू जो जनरेट करके दे रही है और हर साल पाँच परसेंट के हिसाब से जो ग्रो कर रहा है। लेकिन अब क्वेश्चन ऐसा होता है कि ये पाँच परसेंट कैसा है, मीन्स कंपाउंडिंग है या सिंपल है। देखिए लैंग्वेज क्या लिखी हुई है that expected to grow five percent per annum for the remaining life of the machine. ये आपको क्या बता रहा है, that means ये सिंपल के हिसाब से है, ठीक है। तो क्या करना है आपको, हर साल आपको क्या करना है बीस लाख का पाँच परसेंट कितना होगा एक लाख, तो हर साल एक लाख रुपए का एडिशन जो है सेल रेवेन्यू जनरेट हो रहा है। ऑलराइट, आगे लिखा है profit after tax is estimated to ten percent of the sales while the working capital requirement is expected to be five percent of the sales. Find out cash flows generated by the machine. That machine is depreciated as per SLM method. Additional working capital is required in the beginning of the year and is fully uh, salvageable year, uh, year five, यानी कि लास्ट ईयर में उसकी पूरी वैल्यू रियलाइज हो रही है, ठीक है। देखिए अच्छा क्वेश्चन ध्यान से देखिए इसका सॉल्यूशन। पहले क्या करेंगे हम, इनिशियल कैश आउटफ्लो कितना होगा। देखो पुराने मशीन की कोई बात ही नहीं करेंगे। अगर आप इस क्वेश्चन में देखो तो पुराने मशीन के बाद देखिए इसका मतलब क्या है, उनके पास पुरानी मशीन थी नहीं, तो पुरानी मशीन ना थी तो बेचेंगे भी नहीं कुछ नहीं। तो हमारे पास वैसे एक देखा जाए तो ओवरऑल क्वेश्चन बहुत सिंपल है, पर थोड़ा सा यहाँ पर ट्रिकी किस पे कर दिया यहाँ पर सेल्स के ऊपर। तो देखिए ध्यान से देखेंगे कैसे करेंगे इसको। कॉस्ट ऑफ दी मशीन कितनी है देखिए फाइव लाख, इंस्टॉलेशन कितनी है डेढ़ लाख, वर्किंग कैपिटल कितना है एक लाख। देखिए वर्किंग कैपिटल कितना लिखा हुआ था एक लाख, कैसा है वर्किंग कैपिटल एक लाख कैसा है, देखिए क्या लिखा हुआ है, while the working capital requirement is expected to be five percent of the sales, five percent of the sales. तो फर्स्ट ईयर में देखिए सेल्स कितना होगा बीस लाख, उसका पाँच परसेंट कितना होगा एक लाख, तो वर्किंग कैपिटल पहले साल कितना होगा एक लाख रुपए का, ठीक है। तो वो यहाँ पर आएगा। तो ओवरऑल आपका जो अब कैश आउटफ्लो कितना होगा दैट इज साढ़े सात लाख का। Now moving to subsequent cash inflow. देखिए हर साल आपका सेल्स रेवेन्यू कितना जनरेट हो रहा है बीस lakh for the first year, twenty one lakh, twenty two, twenty three and twenty four, ठीक है। इसके बाद इस, इस पे प्रॉफिट कितना हो रहा है देखिए यहाँ पे कितना लिखा हुआ है, the profit after tax is expected to be ten percent of this. देखिए यहाँ पे लैंग्वेज लिखा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, यानी कि after depreciation and after tax कितना है दैट इज टेन परसेंट। तो हमें ना तो डेप्रिसिएशन करना ना टैक्स ना कुछ भी नहीं, सिंपल है ये तो आपका।
तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना होगा, that is ten percent of this value, two lakh, two lakh ten thousand, two twenty, two thirty and two forty. अब डेप्रिसिएशन करेंगे, एड बैक करेंगे तो डेप्रिसिएशन देखिए कितना आ रहा है भाई, मशीन कितनी खरीदी थी, पाँच लाख प्लस डेढ़ लाख यानी कि साढ़े छः लाख माइनस उसकी सैल्वेज वैल्यू कितनी थी at the end, at the end इसकी सैल्वेज वैल्यू कितनी थी, ढाई लाख रुपए की। तो साढ़े छः लाख माइनस ढाई लाख डिवाइडेड बाय फाइव, तो डेप्रिसिएशन कितना हो गया हर साल का, that means अस्सी हज़ार रुपये। तो वो ऐड भी करेंगे तो profit before depreciation and tax कितना हो गया, two eighty, two ninety, three lakh, three ten and three one, that's it. So this is all about that is subsequent cash inflow. Now coming to the terminal cash inflow. देखिए स्क्रैप वैल्यू ऑफ जो न्यू मशीन थी उसकी कितनी है पाँच साल में, that is ढाई लाख रुपए की है। रिवाइज वर्किंग कैपिटल कितना है, एक लाख बीस हज़ार। बस अब यही मेन समझना है सर, ये एक लाख बीस हज़ार आया किसे, यही आपका पूरे क्वेश्चन का मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है। ध्यान से देखिए, देखिए सेल्स हर साल कितने कितने जनरेट है, पहले साल यानी जो मशीन खरीदी जीरो पे एट प्रेजेंट सेल्स तो नील थी। इसके बाद जब मशीन खरीदी अगले साल के पहले साल कितनी हो रही है, बीस लाख, इक्कीस लाख, बाईस लाख, तेईस लाख और फिर चौबीस लाख। अब जब वर्किंग कैपिटल जब इंट्रोड्यूस हुआ तो लैंग्वेज में क्या लिखा था कि जो पहले साल जितनी भी सेल होगी, ठीक है, उसका फाइव परसेंट अब होगा, अब इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा, ठीक है। सर आप बोलोगे, आप बोलोगे सर सेल हुई है अगले साल और वर्किंग कैपिटल अब हम मेंटेन रखेंगे, तो पता कैसे चलेगा सेल्स कितनी है और उसके अकॉर्डिंग हम वर्किंग कैपिटल कितने हैं। देखिए क्वेश्चन में जो लिखा था हम तो उसके अकॉर्डिंग करेंगे। अब जो उन्होंने, हो सकता है कि उन्होंने कुछ अंदाज़ा लगाया हो कि हम क्या कितनी सेल्स जनरेट कर सकते हैं। देखिए पहले तो देखो चैप्टर नाम क्या है, कैपिटल बजटिंग एस्टिमेट। यहाँ पर सब एस्टिमेट ही हो रहा है, यहाँ पर कुछ एग्जैक्ट फिगर तो कुछ आ नहीं रही, ठीक है। तो उन्होंने क्या करा, उन्होंने अपने पास एक्सपीरियंस के बेसिस से एजम्पशन लगा लिया, प्रोजेक्शन किया हुआ उन्होंने, ठीक है। तो उन्होंने देखा कि next year on and around जो है बीस लाख की सेल होनी चाहिए, तो उसके अकॉर्डिंग आज हम कितनी वर्किंग कैपिटल को मेंटेन रखें, तो उन्होंने बोला कि फाइव परसेंट ऑफ सेल्स, ठीक है। तो यानी कि देखिए यहाँ पर अगर नेक्स्ट ईयर बीस लाख होने वाली है तो इस साल हमें कितना स्टॉक लेवल मेंटेन रखना पड़ेगा as working capital, that is five percent of sales, that mean कितना होगा एक लाख रुपए। ऐसा ही देखिए दो साल बाद जो होगा वो हमें अब रखना पड़ेगा। इस तरह देखिए, देखिए पहली बात तो देखिए वर्किंग कैपिटल तो आपको मेंटेनेंस का रिकॉर्ड तो आपको अभी रखना पड़ेगा कि आप जो है डेली बेसिस पे वर्किंग कैपिटल कितना मेंटेन रखो कि जैसे देखिए आज आप शॉप, आप शॉपकीपर हो मान लीजिए, तो आज आप कितना वर्किंग कैपिटल मेंटेन रखो कि उसकी आप सेल्स जनरेट कर पाओ। वो अब सेल्स कैसे जनरेट करोगे, सॉरी वर्किंग कैपिटल कैसे मेंटेन करोगे, on the basis of the demand supply of the product, उसके हिसाब से आप जो स्टॉक लेवल मेंटेन रखोगे। अब मान लीजिए अगर आपको शॉप आज बढ़ानी है, आज बंद करनी है, ठीक है, तो आप देखो कि अब मैं आज कितना सेल रखूँ कल के लिए, तो आप तो देखते हो ज़्यादा ज़्यादा सेल हो गई भाई, कम से कम मान लीजिए दस हज़ार की सेल है, मान लीजिए एक साल एक दिन में हो जाएगी, इस प्रोडक्ट की डिमांड है, तो आप उसके अकॉर्डिंग इतनी तो मेन एटलीस्ट रखोगे, ज़्यादा भी रख लोगे दिक्कत नहीं है, बट अगर कम रखी तो फिर आपका जो कस्टमर कहाँ जाएगा, वो दूसरी शॉप के ऊपर चला जाएगा, और एक बार आपका जो कस्टमर है वो दूसरी शॉप के ऊपर चला गया तो वापस आना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो ये सब जो है वर्किंग कैपिटल जो है एडवांस में देखो वो प्रेडिक्शन करनी पड़ती है कि आज हम वर्किंग कैपिटल कितना मेंटेन रखें। तो यहाँ पर देखिए वर्किंग कैपिटल पहले साल कितना था, एक लाख, अब तो हम एडिशनल कितना हुआ देखो ये एक लाख का पाँच हज़ार हो गया तो पाँच हज़ार एडिशनल, फिर पाँच हज़ार, फिर पाँच हज़ार, फिर पाँच हज़ार, तो टोटल वर्किंग कैपिटल हमने कितना मेंटेन रखा पूरे पाँच साल में, एक लाख बीस हज़ार का, एक लाख बीस हज़ार का, ठीक है। और यही एक लाख बीस हज़ार पूरे पाँच साल में फिर वो रियलाइज हो जाएगा, वही अमाउंट मैंने यहाँ लिखा। सो टोटल आपका टर्मिनल कैश इनफ्लो कितना हो गया, that is three lakh seventy thousand. Alright, so students, this is the all about capital budgeting estimation. I hope you have understood very well. Thank you.